जवाहरात जब उधर आई तो तन्हा नहीं थी, साथ दो तीन ख़वातीन भी थीं। ताज़ा बोटॉक्स का असर था, वो स्याह सुनहरी धारियों वाले गाउन में धमक रही थी। मुस्कुराते हुए saadi का कॉलर नज़ाकत से झाड़ा। क्या ये दोस्ती है तुम्हारी नज़र में? ये शक्ल भी नहीं दिखाते? बड़ी नज़ाकत और मान से कहा। saadi नरमी से मुस्कुरा दिया।
अब आपके पास खुद पहले जैसा वक्त नहीं होता मिसेस जवाहरात।
जवाहरात बस मुस्कुराकर अपनी फ्रेंड से ज़ुमर का तारुफ करवाने लगी। एक को तो शायद ज़ुमर जानती भी थी। ओह, आप ज़मर हैं, मुझे याद है पहले भी मुलाकात हुई थी। उससे अलबत्ता ज़ुमर का नाम गलत तलफ़्फ़ुज़ से बोला था, रे के ऊपर ज़बर के साथ। उफ, it's Zumar, Zumar, जे के ऊपर पेश है। उसे तोड़ तोड़ कर बताया। वो खातून अच्छा अच्छा कहकर सर हिलाने लगी। कदरे फासले पर खड़ा नौशीरवान तुन नज़रों से उधर ही देख रहा था। उसे माँ के वादा पूरा करने का इंतज़ार था। अब जवाहरात ने saadi ख़वातीन से saadi का तारुफ करवाया। ये Saadi Yusuf है, हमारा रिश्तेदार और बहुत अच्छा दोस्त। अपना मुकम्मल तारुफ और शजरा नस्ब बताना saadi को पसंद है, सो बताओ ना saadi. saadi ज़रा सा चौंका, फिर संभल कर मुस्कुराया। सब उसे ही देख रहे थे तो नौशीरवान की बेइज्जती का बदला उतारा जा रहा था। उससे बस एक नज़र सामने खड़े शेरू पर डाली, जिसके लबों पे फातिहाना मुस्कुराहट थी। saadi खंकारा।
मिसेस जवाहरात ने चूँकि शजरा नस्ब की बात की है तो हम पठान हैं और हमारा कबीला बनी इसराइल से ताल्लुक़ रखता है, यूसुफ़ अलैहिस्सलाम की औलाद से, इसलिए Saadi Yusuf Khan नाम है मेरा। यूँ मैं, मेरे मिडिल क्लास वालिदैन, हम सब बनी इसराइल से हैं।
कहकर उससे मासूमियत से जवाहरात को देखा। जहाँ शेरू का चेहरा स्याह पड़ा, वहीं जवाहरात भी बुझ गई। वो यकीनन ये सब उस अंदाज़ में नहीं कहलाना चाहती थी। अगर जो वो उस रोज़ नौशीरवान के सामने झाड़ी गई तकरीर यहाँ दोहराता तो कितना मज़ा आता, मगर अब वो तीनों ख़वातीन सताइशी नज़रों से उसे देख रही थीं। नौशीरवान सर झटक कर आगे बढ़ गया। जवाहरात ने उनमें से एक को मुखातिब किया, ऑस्ट्रेलिया कब जा रही हो आमना? इसी हफ्ते, हमाद और किरण के साथ। ज़ुमर चौंकी, saadi भी। हनीन तक ने उनको देखा। जवाहरात मुस्कुराते हुए नरमी से पूछ रही थी। उसके पास बदला लेने के बहुत से तरीके थे। किरण कैसी है? जुड़वा बेटे हुए हैं उसके, खुश है। वो किरण की खाला थी और ये तो सबको इल्म था कि ज़ुमर के मंगेतर का रिश्ता जवाहरात के जानने वालों में ही हुआ था। वो ख़वातीन वहाँ से हटी तो जवाहरात उस तरफ मुड़ी। एक मासूम नज़र saadi के संजीदा चेहरे पर डाली, फिर ज़ुमर को देखा जो सपाट खड़ी थी। फिर एकदम आंखों में मलाल उभरा। ओह, I am sorry honey, मुझे हमाद का जिक्र नहीं करना चाहिए था, मैंने तुम्हें डिस्टर्ब कर दिया ना। नरमी से उसका हाथ थाम कर वो जैसे बेहद शर्मिंदा थी। हनी ने लब काटते हुए फुप्पो को हमदर्दी से देखा। उससे अपने पिछले रवैये पर शर्मिंदगी हुई। बेचारी फुप्पो।
मुझे फ़र्क नहीं पड़ता। उससे फ़र्क पड़ा था, मगर वो रुख मोड़ गई और वहीं एंट्रेंस से वो चला आ रहा था। स्याह सुनहरे लोगों में वही मुनफरिद था। नीली जीन्स और सफ़ेद शर्ट, छोटे कटे बाल, कंधे पे बैग लटकाए। वेटर ने कुछ कहा, उससे ऊँ करते बेजारी से उसे परे किया और बरामदे की जानिब बढ़ गया। ज़ुमर की आंखों में कर्ब उभरा, नफ़रत, गम, गुस्सा, लब भींच गए। जवाहरात ने उसकी निगाहों के ताकुब में देखा। वो रिहा हो गया है और ये उसके मामों का घर है, उसको रहने से रोक नहीं सकती। फारिस को कोई भी कुछ करने से रोक नहीं सकता। जवाहरात ने ज़ुमर का हाथ दबाए गोया माज़रत की, मगर धीरे से, मुझे फ़र्क नहीं पड़ता। I am really sorry.
You should be.
Saadi ने सर्द लहजे में कहा। जवाहरात ने नरमी से उसे देखा, उसकी कोहनी को बच्चे की तरह थपका और एक्सक्यूज़ मी कहकर आगे बढ़ गई। हनीन, सैम, saadi तीनों खामोश थे और ज़ुमर के रद्द अमल के मुंतज़िर थे, मगर वो उनकी तरफ नहीं देख रही थी।
क्या आपने वो किताब पढ़ी जो मैंने गिफ्ट की थी?
saadi ने खंकार कर कहा, कौन सी किताब? ज़ुमर ने आंखों में उतरी नमी को अंदर उतार लिया, मगर लहजे में लर्जिश थी। हाँ वो तेरहवीं सदी का मुस्लिम स्कॉलर, नॉन फिक्शन। नहीं, मैं नहीं पढ़ सकी। मैं आती हूँ अभी। हम्म। वो माज़रत करके अंदर की तरफ बढ़ गई।
फुप्पो हर्ट हुई हैं।
सैम ने कहा। वो दोनों चुप रहे। फारिस अंदर आया और सीधा गेस्ट रूम की तरफ बढ़ गया। उसके चेहरे के तासुरात सपाट थे। अंदर आकर उसे दरवाज़ा बंद किया और बैग बेड पे रखा, फिर खुद भी साथ बैठ गया। सर हाथों में लिए कितनी ही देर बैठा रहा। उसकी आंखों में अजीब मलाल तर आया था। लोगों में घिरी खड़ी उस स्याह लिबास वाली लड़की की भूरी आंखों की तपिश गोया अंदर तक उतर गई थी, जैसे उससे उसके सारे अंदर को जला डाला हो। वो बिल्कुल खामोश बैठा रहा। कमरे में सन्नाटा था। मध्यम सर्द बत्तियां चल रही थीं। बाहर के शोर और रौनक से बिल्कुल कटकर ये कमरा खामोश सा था। फिर वो उठा और धीरे धीरे चलता खिड़की तक आया। पर्दा ज़रा सा सिरकाया। सामने ही लॉन में वो खड़ी थी। बददिली से वो saadi से कुछ कह रही थी। अपनी तमाम तर खुश्क मिजाजी और तल्खी के बावजूद उसकी आंखों में उतरी गहरी उदासी वो यहाँ से भी देख सकता था, जैसे वो अंदर की सारी वीरानियों को छुपाने के लिए खुद पे कराहती का मलमा चढ़ाए हुए थी। उस पर नजरें जमाए वो यूं ही खड़ा रहा। उंगलियों से पर्दे को उसी तरह थामे रखा। वो मंजर में थी और फारिस की निगाहें वहीं जमी थीं। जहन में बहुत से पुराने मंजर घूम रहे थे।
जी हाँ, मैं पूरे वसूक से कह सकती हूँ कि मुलजिम Faris Ghazi ने मुझे रेस्टोरेंट बुलाया था और फिर मुझ पर गोली चलाई थी।
परसों पहले वो अदालती कटहरे में खड़ी थी और गर्दन उठाए सपाट अंदाज में कह रही थी,
नहीं, मैंने उसे गोली चलाते नहीं देखा था, मगर मैंने उसकी आवाज़ सुनी थी। मैं गवाह हूँ इस बात की कि मुझ पे और ज़रताशा गाज़ी पे हमला करने वाला मुलजिम Faris Ghazi ही था।
फारिस से पर्दा छोड़ दिया, कपड़ा लहरा कर अपनी जगह पे आन गिरा। बाहर का मंजर छुप गया, उसका दिल बुरा हो गया था। आंखों में नागवारी उभर आई थी। वो सर झटक कर वापस बेड की तरफ आया, तेज़ सफ़ेद बत्ती जलाई और फिर बैग खोलने लगा। कुछ देर पहले खिड़की के पास खड़े शख्स वाला कोई तासुर उसके चेहरे पे नहीं था। वहाँ सिर्फ संजीदगी थी और सपाटपन। अब वो बैग की तमाम अशिया को एक एक करके देख रहा था, चेक कर रहा था। बाहर केक कट रहा था। hashim और शेरीन बच्चे के इर्द गिर्द मुस्कुराते हुए मौजूद थे। मसनूई कह के खोखली खुशियाँ। फिर शेरीन ने केक के टुकड़े करना शुरू किए। वो फोंडेंट का तीन मंजिला केक था, जैसे अस्सी गुड़िया फूले फ्रॉक के साथ खड़ी हो। वो फ्रोज़न की एल्सा थी, मगर उसका लिबास नीला नहीं, बर्फीला गुलाबी था। चंद केक्स उसके अलावा भी मरकज़ी मेज़ पे रखे थे, जिनके अब फियोना टुकड़े कर रही थी। एल्सा वाले केक पे एल्सा ने एक दिल उठा रखा था, जिस पे सोनिया लिखा था। शेरीन ने वो दिल सोनिया की प्लेट में डाला, मगर जब केक सर्व किया जाने लगा तो उसने वो दिल एक और डिश में केक के ऊपर रखकर फियोना को दिया।
ये डीए की टेबल पे ले जाओ।
फियोना उसे फ़ौरन वहाँ ले आई। डीए जुमर तो नहीं थी, मगर saadi ने सब बहुत गौर से देखा और फिर शेरीन को वो सही दिख रही थी, मगर उसको देखते पाकर मेहमानों की जानिब मुतवज्जह हो गई। यानी saadi खुद समझ ले तो समझ ले, वो बस किनारे किनारे रहकर ही मदद करेगी। जुमर अंदर आई तो वहाँ भी मेहमान बिखरे थे। अमीरों की दावतें सारा घर ही खोल कर रख देते हैं। गेस्ट बाथरूम किस तरफ है? जुमर ने गुजरते वेटर को रोका। वो किसी काम से आया था, सो बात की बजाय गेस्ट रूम की तरफ इशारा कर दिया। वो सीधी उधर चली आई। वो आंसू जो बाहर मजबूती के खोल ने बहने नहीं दिए थे, वो अंदर उतरने के बावजूद आंखों को सुर्ख कर गए थे। उसे गेस्ट रूम का दरवाज़ा धकेला कि बाथरूम जाकर मुंह धोए, मगर बेड पे बैग खुला पड़ा था। एक मशीन गन, दो पिस्तौल, गोलियां और ख़ुद वो बेड के किनारे पे जॉगर रखे पिंडली के साथ चाकू बांध रहा था। आहट पे चौंक कर सर उठाया, फिर वहीं रुक गया। सीधा भी ना हुआ। चौखट पे खड़ी जुमर का सांस रुक गया था। उसकी निगाहें हंसते से होती फारिस के चेहरे तक गईं, फिर उनमें उतरा गम गुस्से में बदला। जबड़े की रगें तन गईं। वो पीछे हुई और ज़ोर से दरवाज़ा बंद किया। अब उसे मज़ीद फ्रेश होने की ख्वाहिश ना थी। वो तेज़ तेज़ चलती बाहर की तरफ बढ़ गई। हनीन के कपड़ों पे केक का टुकड़ा गिरा था। वो सैम को लिए अंदर आ गई। केक के बाद सब फिर से बिखर गए। खाने में भी वक्त था। हनीन को याद था कि गेस्ट बाथरूम किधर है। दखली दरवाजे में से दरवाज़ा खुलता और अंदर शीशे की दीवार के साथ गिटार में बेसन थे।
कुछ लोगों के चेहरे को देखकर लगता है उनको भेड़ों ने काटा है, मगर नौशेरवान के बालों को देखकर मुझे यही लगता है।
राहदारी से गुजर कर अंदर जाते हुए शेरों को देखकर सैम ने तबसरा किया। हनीन को शदीद हंसी आई, मगर उससे ज़ोर से सैम की चुटकी काटी।
अपनी कमेंट्री बंद रखो। वो नल पे ऊपर नीचे हाथ मारने लगी, वो खुल नहीं रहा था। चूँकि दरवाज़ा खुला था और हर गुजरता शख्स दिखाई दे रहा था, तभी hashim ने चौखट पे रुक कर पूछा।
क्या हो रहा है बच्चों?
हनीन ने खुशगवार हैरत से सर उठाया। वो उसको देखकर बिलखसूस रुका था। सबसे हटकर भी उससे मुलाकात मुमकिन थी। फिर झीम गई। ये नल नहीं खुल रहा।
आहिस्ता से इसके नीचे हाथ लेकर जाओ।
hashim ने मुस्कुराते हुए इशारा किया। हनीन ने आहिस्ता से नल तले हाथ रखे। पानी की धार बह पड़ी। ओह! वो झीम गई। हाथ धोकर हटाए। धार गायब। ऑटोमेटिक। उसे क्यों भूल गया? सैम अंदर बाथरूम की तरफ चला गया। हनीन पेपर टॉवल से हाथ खुश्क करके चौखट तक आई।
तो क्या सब्जेक्ट्स हैं तुम्हारे?
hashim ने बात का आगाज़ किया। लिटरेचर। वो निगाहें झुकाकर झीम कर मुस्कुराई।
ओह, मैं समझा शायद।
वो हैरान हुआ था। हनीन के चेहरे पर साया गुजरा। hashim ने उसे गौर से देखा और बात बदल दी।
तो क्या लिटरेचर में भी नकल हो सकती है?
नकल हर सब्जेक्ट में हो सकती है, मगर आपने ये नहीं पूछा कि मैंने नकल की थी या नहीं।
मैं ये कभी नहीं पूछता,
वो मुस्कुराया।
मगर मैं ये ज़रूर पूछूंगा कि तुम्हारे ग्लासेस कहाँ गए? तुम तो चश्मिश होती थी ना?
उतर गए। भाई ने लेज़र करवा दिया था। उससे कदरे एतमाद से hashim को मुस्कुरा कर देखा। आपको मेरी ऐनक याद है, मगर सुबह आपने पूछा कौन हनीन? वो हल्का फुल्का सा शिकवा कर गई।
क्योंकि मेरे जानने वालों में दो और हनीन भी हैं। एक अपने नाम के दोनों एन के दरमियान आई लगाती है और दूसरी डबल आई। तुम क्या लगाती हो?
डबल ई।
गुड। खैर, आती जाती रहा करो। सोनिया मम्मी सबसे मिलती रहो या भाई सख्ती करता है?
hashim ने मुस्कुरा कर पूछा, मगर वो बहुत गहरे अंदाज से उसे देख रहा था। सोनिया और आपकी मम्मी मेरी उम्र की नहीं है और भाई से अच्छा मेरे लिए दुनिया में कोई नहीं है। वो भी मुस्कुरा कर बोली, मगर भाई का इस अंदाज में जिक्र उसे अच्छा नहीं लगा था। hashim मज़ीद कुछ कहता मगर कान में कोई आवाज़ आई और मुआज़रत करता आगे बढ़ गया। फिर कान में मौजूद आला उंगली से दबा कर बोला।
हाँ हावर, बोलो। सर आप वहीं रुकिए, मैं आ रहा हूँ।
हावर लॉन में था और उधर आ रहा था। hashim वहीं रुक गया, मगर फिर कोई और मिल गया तो वो उनका हाल अहवाल पूछने खड़ा हो गया। हावर मुंतज़िर सा खड़ा रहा। वो फारिग होकर अपने चीफ सिक्योरिटी ऑफिसर की तरफ मुड़ा।
क्या हुआ?
इस फसार में सख्ती थी।
आपको ये देखना चाहिए।
हावर ने टैबलेट आगे किया। उसकी स्क्रीन पे पांच कैमरों की फुटेज आ रही थी। हावर ने एक पे उंगली रखकर उसे बड़ा किया। hashim ने आंखें सुकेड़ कर देखा। वो उसके कमरे के बंद दरवाजे का मंजर था। हावर ने उसे तेज़ी से रिवाइंड किया और फिर प्ले किया। सीढ़ियों से दो चार लोग उतरते चढ़ते दिखाई दे रहे थे। उनमें एक स्याह सूट और घुंघराले बालों वाला लड़का भी था जो सर झुकाए सीने फलांगता ऊपर गया। hashim के कमरे का दरवाज़ा खोला और अंदर जाकर दरवाज़ा बंद किया। hashim को लगा उसके मुंह पे किसी ने दरवाज़ा दे मारा हो। उसकी आंखों में सुर्खी उभरी, मुट्ठियाँ भींच गईं।
ये कितनी देर पहले की है? तेरह मिनट।
और तेरह मिनट कबल जब वो hashim के कमरे में आया तो उसे लैपटॉप में फ्लैश लगाने में तीन सेकंड भी ना लगाए थे।
लैपटॉप बंद रहा, मगर फ्लैश की बत्ती चमकने लगी। उससे पंजों के बल कारपेट पे बैठे तेज़ी से टैब खोला। आपकी डिवाइस का राब्ता एक हार्ड ड्राइव से हो चुका है। क्या आप तमाम डेटा कॉपी करना चाहेंगे?
बहुत खुशी के साथ।
धड़कते दिल से उससे यस दबाया, पासवर्ड उसे सोनिया टाइप किया। हरा सिग्नल। saadi ने आंखें बंद करके गहरा सांस लिया। डेटा कॉपी होने लगा। दस फीसद, बीस फीसद, चालीस। वो बार बार मुज़्तरिब नज़रों से बंद दरवाजे को देखता। पचपन फीसद, साठ। नीचे खड़े hashim ने शोला बार नज़रों से खावर को देखा।
तेरह मिनट से वो मेरे कमरे में है और तुम अब बकवास कर रहे हो।
वो दबा दबा सा गरजा। खावर थूक निगलते पीछे हुआ।
सर, आप किसी से बात कर रहे, दो बंदूकों को लेकर मेरी बेलकोनी पे जाओ, मैं इधर से जाता हूँ।
सारी शाइस्तगी मेहमान नवाजी दफान करके वो तेज़ से जीने तक आया। सत्तर फीसद, तिहत्तर, पचहत्तर। saadi बेचैनी से उंगलियां मरोड़ रहा था। hashim कोट का बटन खोले जीने फलांग रहा था, किसी आंधी तूफान की तरह। वो जैसे अभी जाकर saadi को गिरबान से दबोच लेना चाहता था। उस उल्लू के पट्ठे ने hashim भाई को अभी बहुत अंडर एस्टिमेट किया था। पचासी, नब्बे। saadi ने फ्लैश उंगलियों से पकड़ रखी थी। गिनती ख़त्म हो और वो उसे खींच ले। माथे पे पसीना था। hashim ने डांट से दरवाज़ा खोला। गुस्से से भरी उसकी निगाहें आगे पीछे दौड़ी। कमरा खाली था। saadi वहाँ नहीं था। अलबत्ता हिलता हुआ पर्दा हटा हुआ था। बेलकुनी का दरवाज़ा पूरा खुला था। वो अंधाधुंध बाहर भागा। बेलकुनी में भी वो ना था। वो तेज़ी से बैरूनी जीने उतरने लगा। उस तरफ लॉन खाली और नीम अंधेर था। खावर और दो सूट पहने आदमी भागते हुए उधर आ रहे थे। hashim का माथा भीगने लगा। वो कहाँ गया? अंदर खाली कमरे में हरकत हुई। बाथरूम का दरवाज़ा खोलकर saadi आहिस्ता से निकला और उसी आहिस्तगी से कमरे से बाहर आकर दरवाज़ा बंद कर दिया।
क्या है hashim भाई कि आजकल के बच्चे थोड़े से ज़्यादा स्मार्ट हैं।
कान खुजवाते हुए उससे मासूमियत से खुद कलामी की और उसी एतमाद से सीढ़ियाँ उतरने लगा। दखली दरवाजे के करीब दीवार पर बहुत से डिजिटल फ़ोटो फ्रेम आवेज़ां थे। उनमें तस्वीर स्लाइड शो की सूरत हरकत कर रही थी। अनील और सैम बातें करते हुए काफ़ी शौक से उनको देख रहे थे। hashim, नौशीरवान वगैरह की तस्वीर, बचपन, यूनिवर्सिटी। saadi अभी सीढ़ियों से उतर कर आया ही था कि
हे saadi,
नौशीरवान जो जेबों में हाथ डाले एक मुजस्समे से टेक लगाए खड़ा था, पुकार कर बोला, saadi खुमा। वो आदतन बगैर कोट के सुनहरी शर्ट पे स्याह वेस में मुलव्विस था। वो इस्तिहज़ाइया मुस्कुरा कर उसे देख रहा था।
अपने बहन भाई को ले आया करो ना कभी इधर, देखो कितने एक्साइटेड हो रहे हैं। उन्होंने शायद ऐसी चीज़ें पहले नहीं देखी हैं।
saadi ने एक नज़र दूर खड़े दोनों पे डाली,
हाँ, उन्होंने तुम जैसी चीज़ें कम ही देखी हैं,
मगर नौशीरवान ने जैसे नहीं सुना।
मगर उनका कसूर नहीं है। गुर्बत और छोटा खानदान बहुत बड़ी मुसीबत है।
तासुब से कहते उसे सर हिलाया।
अगर तुम ये चाहते हो कि भड़क कर तुम्हारे ऊपर हमला करूं और तुम सब में मेरा तमाशा बनाओ तो ऐसा नहीं होगा। मैं मेहमान हूँ, अदाब मेहमानी मुझे आते हैं।
संजीदगी से कहकर वो मुड़ गया। उसका रुख अगले दरवाजे की समेत था।
तुम्हारी बहन काफ़ी बड़ी हो गई है।
नौशीरवान ने फिर पुकारा। अब के हमला मुख्तलिफ नौइयत का था। saadi के कदम जंजीर हुए, उससे गर्दन मुड़ी, आंखों में सुर्खी उभरी, लब भींचे, मगर इससे पहले कि वो झपट कर भींची हुई मुट्ठी को नौशीरवान के चेहरे तक ले जाता।
ए, क्या बोला है? किसकी बहन की बात की है? हाँ,
फारिस बरमी से बोलता तेज़ तेज़ कदम उठाता उधर आ रहा था, ऐसे कि वो जो saadi से दो इंच लंबा था, saadi के आगे आकर नौशीरवान की तरफ बढ़ा। नौशीरवान वाकई गड़बड़ाया था। उससे फारिस को आते नहीं देखा था, मगर लापरवाही से शाने झटके।
ऐसा क्या कह दिया मैंने?
वो दो कदम पीछे हटा।
बकवास मत करो, मेरी बहन की बेटी का नाम मत लेना आइंदा, वरना हाथ पांव सलामत नहीं रहेंगे तुम्हारे। बात समझ में आई या नहीं? हाँ,
घूरते हुए उंगली से उसके सीने को धकेला। तभी hashim ने आकर तेज़ी से दोनों हाथों से दोनों को दूर किया। वो अभी अभी सीढ़ियाँ उतरता इधर आया था।
क्या मसला है? क्या हुआ है?
सुलहजू अंदाज में उससे फारिस का कंधा थामा, मगर फारिस से झटके से छुड़ाया और तैश भरी निगाहों से hashim को देखा।
अपने भाई को समझा लो, इस तरह की बकवास आइंदा की तो मैं जुबान से जवाब नहीं दूंगा।
इर्द गिर्द मौजूद लोग देखने लग गए थे। दूर खड़े हनीन और सैम भी मुतवज्जा हो गए। मामू और नौशीरवान मदमुकाबिल थे।
अच्छा ठीक है, मैं माज़रत करता हूँ, तुम ठंडे हो जाओ।
कहते हुए वो बार बार सर्द निगाहों से saadi को देखता। फारिस हूँ कहकर सर झटक कर आगे बढ़ गया और saadi hashim से निगाह मिलाए बगैर अपनी बहन भाई की तरफ चल दिया।
मेरा कसूर नहीं था भाई, मैंने, तुम दोनों मेरे कमरे में आओ।
hashim ने उससे और हावर से सख्ती से कहा और सीढ़ियों की तरफ बढ़ गया।
वो मुझे चकमा देकर निकल गया। मेरी नाक के नीचे वो मेरे कमरे में घुसा और
उससे गुस्से से कहते कोच को ठोकर मारी। हावर कमरे की हर चेक चेक कर रहा था। कमरे के अंदर कैमरे नहीं थे, सो उसके आने का मकसद वाज़ेह ना था।
मगर वो अंदर क्यों आया था?
नौशीरवान हक्का बक्का रह गया, फिर हैरत की जगह तैश लेने ली।
मैं उसको छोड़ूंगा नहीं, उसकी इतनी हिम्मत।
वो गुस्से से खोलता दरवाजे की तरफ बढ़ा। hashim ने बाजू से पकड़कर उसे रोका।
चुप करो, फारिस और तुम में कोई फ़र्क है या नहीं? उसकी तरह हर वक्त हाथ की ज़ुबान मत इस्तेमाल किया करो। मगर सर, वो अंदर क्यों आया था? कुछ लेने आया था या कुछ रखने? पूरे कमरे को डीबग करो, माइक्रोफोन, कमरा सब ढूंढो। अगर वो जासूस है तो अब तहम्मुल से तमाशा देखेगा, और अगर वो चोर है तो सबसे पहले यहाँ से निकलने की कोशिश करेगा।
hashim तेज़ तेज़ चीज़ें उलट पुलट करते हुए कह रहा था। वो डिस्टर्ब था, गुस्से में था, मगर ज़ब्त करने की कोशिश कर रहा था।
वो जैसे ही एग्जिट पे पहुंचे तुम उसे रोकोगे। मुझे ऐसे मत देखो, जो कह रहा हूँ वो करो।
वो हावर को झिड़क कर कहने लगा।
और डीए भाड़ में गई डीए।
वो बाहर आया तो फियोना ट्रे उठाए जा रही थी।
मेरी एनजीओ से नेकलेस लेकर मम्मी ने कहाँ फेंका था?
वो उसका रास्ता रोक कर बोला। फ्योना एकदम रुक गई। उसी गमले में किसी नौकर की हिम्मत नहीं हुई कि
मेरा एक काम करो।
वो जल्दी जल्दी उसे समझा रहा था। फ्योना सर हिलाती अलर्ट सी उसका चेहरा देख रही थी जिस पे पसीना था और रंग भी सर्द था। hashim ठीक नहीं था। हम घूम फिर के कूचाए कातिल से आए हैं।
बस अब घर जा रहे हैं।
दोनों को साथ लेकर लॉन की तरफ जाते saadi ने बताया। तभी पीछे से आते मुलाजमा उससे टकरा गई। ट्रे गिरी, बर्तन बिखर गए। I am sorry, so sorry, please. Fiona बुखलाते हुए माज़रत करती बर्तन समेटने लगी। saadi ने इट्स ओके कहकर कोट ज़रा सा झाड़ा और आगे बढ़ गया। अभी चले जाएं, मगर अभी तो खाना भी नहीं लगा। हनी ने लॉन में अपने मेज़ तक आकर दबा दबा से एहतजाज किया। सैम खामोश रहा। वो दोनों वजह से लाइन थे, मगर लॉन्च का झगड़ा देख चुके थे।
खाना किसी अच्छे रेस्टोरेंट से खाएंगे, बस चलो यहाँ से।
saadi ने ज़ुमर को देखा, वो अकेली खड़ी थी और वो और वो जल्द भुला देने वालों में से नहीं थी, सो फ़ौरन राज़ी हो गई। वो इस माहौल से फ़रार चाहती थी। हाँ चलो, बड़े अब्बा ने भी जल्दी आने को कहा था। जवाहरात से उसी ने इजाज़त ली। उसके इसरार और हैरत के बावजूद वो वापस आई और जल्दी चलने का इशारा किया। बरामदे की सीढ़ियों पे खड़ा hashim उन्हीं को देख रहा था। कान का आला उंगली से दबाया।
इसको बगैर तलाशी के मत जाने देना।
वो धीरे से बोला था।
Right sir.
एग्जिट पे सूटेड बूटेड खड़े रिटायर्ड कर्नल हावर ने सुनकर सर हिलाया, फिर उनकी तरफ मुड़ा जो जुमर के पीछे चले आ रहे थे। जुमर संजीदगी से आगे बढ़ जाती, मगर हावर ने खंकार का मुतवज्जा किया।
मैम, सर, ज़रा ज़हमत होगी आपको प्लीज़।
जुमर ने चौंक कर उसे देखा। saadi का हल्क खुश्क हुआ। गड़बड़। क्या हुआ?
दरअसल मिसेस जवाहरात का नेकलेस चोरी हो गया है और
हावर की समझ में नहीं आई वो डीए डिस्ट्रिक्ट अटर्नी से क्या कहे, मगर डीए को अधूरे फिक्रे समझने में देर नहीं लगती थी। अच्छा, मिसेस जवाहरात का नेकलेस चोरी हुआ है और अब आप हमारी तलाशी लेना चाहते हैं?
नहीं मैम, दरअसल जो लोग घर के अंदर गए थे उनको।
मगर हम तो हाथ धोने गए थे। हनीन ने एकदम रोहानसी होकर कहा। हावर ने बात संभाल लेनी चाहिए, मगर जुमर के तो सर पे लग चुकी थी। अच्छा, आपका मतलब है मेरे बच्चे चोर हैं?
मैम, saadi साहब अंदर गए थे तो मेरे पास फुटेज।
एक मिनट, पहले हनीन और सहम चोर थे, अब saadi हो गया और अगले मिनट मैं मैं होंगी, और अब आप हमें चोरों की तरह लाइन में खड़ा करके हमारी तलाशी लेना चाहते हैं?
नहीं, आपकी नहीं।
मेरी फैमिली के बच्चे हैं ये, इनकी तलाशी लेने से पहले आपको मेरी तलाशी लेना होगी, मगर इस अंधेरे कोने में नहीं, वहाँ ढाई सौ मेहमानों के सामने दूंगी मैं तलाशी, ताकि उनको भी पता चले कि आप लोग इज्जत से बुलाकर इज्जत से कैसे रुखसत करते हैं। सूरत हाल बिगड़ गई थी। hashim अचंभे से उनको देखता उन इस तरफ आ रहा था।
Zumar, saadi, खाना लगने वाला है, आप लोग इतनी जल्दी कैसे जा रहे हैं?
ज़ुमर ने चेहरा घुमाकर तीखी नज़रों से hashim को देखा। मैं बहुत ज़्यादा सराहूँगी इस बात को hashim, अगर आप अपनी अदाकारी पसे पुश डाल दें, क्योंकि मैं मान ही नहीं सकती। आपका गार्ड आपके कहे बगैर हमें यूँ रोक सकता है।
मगर क्या हुआ है हावर?
hashim ने हैरत और उलझन से हावर को देखा जो नफ़ी में सर हिलाता कुछ कहना चाह रहा था। आपकी मम्मी का नेकलेस चोरी हुआ है, हमारी तलाशी लेनी है, हनीन ने बेबसी से कहा।
तलाशी? व्हाट?
hashim ने बेयकीनी से हावर को देखा। saadi पैंट की जेबों में हाथ डाले अब कदर इत्मीनान से सर झुकाए खड़ा था। हावर उसके मुकरने के लिए तैयार ना था, वो गड़बड़ा गया।
सर, मेरा ये मतलब नहीं था।
जल्दी से संभल कर बोला।
ये मेरे मेहमान हैं हावर।
वो दबा दबा सा उस पर बरसा। ज़ुमर ने सर झटका। अपनी वजाहतें महफूज रखें hashim, आप मेरे भतीजे को फारिस का भांजा होने की सज़ा नहीं दे सकते। saadi ने चौंक कर उसे देखा और hashim ने भी। ज़ुमर ने चिट्टी निगाह उस पर डाली। ना मैं आज पैदा हुई हूँ ना आप। saadi फारिस के लिए कोशिश कर रहा था, सो जब वो रिहा हुआ तो इतने अरसे बाद आपको saadi को इनवाइट करने का ख्याल आ गया। आपको जानना था कि फारिस कैसे रिहा हुआ या फिर saadi को इस बात की सज़ा देनी थी। मकसद जो भी था, आप मेरे भतीजे को यूँ बेइज्जत नहीं कर सकते। आपके और फारिस की ख़ानदानी दुश्मनी से हमारा कोई ताल्लुक नहीं।
मेरी बिल्कुल समझ नहीं आ रहा ये सब क्या हो रहा है। आप गलत समझ रही हैं।
मैं कुछ नहीं समझ रही हूँ, चलो। ज़ुमर कहकर आगे बढ़ गई। हनीन और सैम झट पीछे हो लिए। saadi आखिर में निकला और फिर मुड़कर hashim को देखा। hashim बिल्कुल बदली हुई निगाहों से उसे घूर रहा था। saadi जल्दी से पलट गया।
सर।
हावर ने बेबसी से उसे जाते देखा जो यकीनन कुछ लेकर गया था।
जाने दो इसे, आज जाने दो।
वो कड़वाहट से कहता पलट गया। पीछे खड़े नौशेरवान ने तिलमिलाहट से ये सब देखा था।
आप इसकी फुप्पो से डर गए? इसको क्यों जाने दिया? मैं किसी से नहीं डरता, आगे मौका आएगा। और इसको बताया क्यों नहीं कि इसकी बहन ने सुबह कैसे आपसे मदद मांगी थी?
नौशीरवान उसके साथ चलता खोलन से कह रहा था। उसके दिल में saadi की रुकावट के अंगारे दुखना कम नहीं हुए थे।
बताऊंगा, जब उसके मुंह पे थप्पड़ मारना होगा तब बताऊंगा।
वो तली से बड़बड़ाता आगे बढ़ रहा था।
मगर भाई, मेहमानों से भरा पड़ा है घर, मैं कोई तमाशा नहीं करना चाहता अभी।
उसे सारी बात ही ख़त्म कर दी। अपने ही होते हैं जो दिल पे वार करते हैं मोहसिन, गैरों को क्या खबर दिल किस बात पे दुखता है। सड़क तारीक थी मगर सुनसान नहीं, ट्रैफिक चल रही थी। saadi खामोशी से ड्राइव कर रहा था और सैम पिछली सीट पर आंखें मूंदे पड़ा था। मुझे यकीन नहीं आता कि hashim इस हद तक जा सकता है। ज़ुमर विंडो स्क्रीन के पार देखती तलही से बोली। पनवे अभी तक नाराज़गी से भींची थी। फुफ्फो, उनके गार्ड की गलती पे उनको ब्लेम मत करें, इस सब में hashim भाई का कोई कसूर नहीं है। पीछे बैठी हनीन तेज़ी से आगे हुई। हनीन, मुलाजिम मालिक के इशारे के बगैर इतना बड़ा काम नहीं किया करते, और hashim के मुलाजिम तो कभी भी नहीं।
फुप्पो ठीक कह रही हैं, hashim भाई हमें बेइज्जत करना चाहते थे।
saadi ने कहते हुए कार रोकी। मेरा रेस्टोरेंट जाने का दिल नहीं है saadi, कुछ टेक अवे कर लेते हैं। जुमर उकताई हुई बोल रही थी। saadi ने इस बात में सर हिलाते हुए हनीन को इशारा किया कि वो पिछली सीट पे पड़े उसके कोट से वॉलेट निकाले। उधर हनीन ने कोट उठाया, इधर जुमर ने पर्स खोला।
फुफ्फो मैं दे रहा हूँ, हाँ ना, मेरा वॉलेट दो।
अब के saadi को दुरुस्ती से कहना पड़ा क्योंकि हनीन वॉलेट नहीं दे रही थी। हनीन ने वॉलेट निकाला भी नहीं था, उससे कुछ और निकाला था। किसी एहसास के तहत जुमर और saadi ने पलट कर देखा। वो दो उंगलियों में जगमगाता नेकलेस उठाए हैरत से देख रही थी। जुमर की निगाहें वहीं ठहर गईं, सांस रुक गया और saadi को तो अपने इर्द गिर्द हर आवाज़ आना बंद हो चुकी थी। ये कोट में था। हनीन ने उलझन और परेशानी सुन दोनों को देखा। ये मिसिस कारदार का है, मैं इसे पहचानती हूँ, सर्द आवाज़ में बोली और उन्हीं बर्फीली नज़रों से saadi को देखा। ये इधर कैसे? और तभी हैरान परेशान Saadi Yusuf ने चौंक कर जुमर के तासुरात देखे।
नहीं फुफ्फो, आप गलत समझ रही हैं।
saadi गाड़ी चलाओ। वो सीधी हो गई, चेहरा बिल्कुल सपाट था।
फुफ्फो, आपको लगता है कि ये मैंने चुराया है? मैं चोर हूँ?
हक्का बक्का saadi का तो जैसे दिल ही टूट गया। saadi गाड़ी चलाओ।
ये hashim ने मुझ पे प्लांट किया है, उसने मुझ पे सेटअप किया है। मैं आपको सब बताऊंगा, मगर मुझ पे एतबार तो करें।
इतबार? जुमर ने दुखी निगाहों से उसे देखा।
और अगर वहाँ तुम्हारी तलाशी ली जाती और ये तुम्हारे पास से निकलता तो क्या मैं इस शहर में किसी को मुंह दिखाने के काबिल रहती saadi? मैंने तुम्हें ये सब नहीं सिखाया था। तुम वो saadi नहीं हो जिसको मैं जानती थी।
saadi ने बेबसी से स्टीयरिंग पे माथा मारा।
मैंने अगर ये चुराया होता तो क्या कोट उतार कर यूं फेंक देता? मैं ऐसा कर सकता हूँ क्या?
भाई चोरी नहीं कर सकता, कभी भी नहीं। ये किसी ने भाई की जेब में डाला होगा। हनीन से मज़ीद बर्दाश्त नहीं हुआ था।
किसी ने नहीं, hashim ने। ये सब उसका किया धरा है।
saadi मुझे घर ड्रॉप कर दो, अभी और इसी वक्त। वो रुख मोड़कर शीशे के पार देखने लगी।
क्या मतलब कि आपको ड्रॉप कर दूं? आप मुझे इतने क्राइसिस में यूं छोड़कर नहीं जा सकती जुमर।
जज्बात की इंतहा थी कि उसके लबों से जुमर निकला। वो जो इक्कीस बरस जुमर ही रही थी और पिछले चार साल की सर्द मेहरी की दीवार के बाद पुप्पो बनी थी, उसका ये लफ्ज़ चाबुक की तरह लगा। बहुत तड़प कर उसे सुलगती नज़रों से saadi का चेहरा देखा।
और मेरे क्राइसिस में तुम मेरे साथ थे? ये तो एक चोरी है। तुम अच्छा वकील कर लो तो दुनिया की किसी भी अदालत में खुद को बेगुनाह साबित कर लोगे। ये क्राइसिस नहीं है। क्राइसिस वो था जिसमें तुम मुझे छोड़ कर गए थे। तुम्हें पता है saadi, जब किसी की कमर चीर कर गुर्दा निकाला जाए तो कैसी तकलीफ होती है। तुम कभी भी वो तकलीफ नहीं समझ सकते और बात करते हो क्राइसिस की।
saadi बिल्कुल ठंडा पड़ गया। हनीन को लगा वो नीला पड़ जाएगा, मगर वो नहीं पड़ा। हर जहर नीला नहीं करता।
आपने आज कह ही दिया।
जुमर ने सर झटक कर रुख मोड़ लिया। उसकी आंखें शिद्दत सबसे सुर्ख पड़ गई थीं।
ड्रॉप मी। उसको देखे बिना दो लफ्ज़ बोले। हनीन बस अपने भाई को देख रही थी। वो सर हिलाकर कार स्टार्ट कर रहा था।
I am sorry, मैं आपके पास नहीं था। मेरा टेस्ट था फुप्पो, और मैं फेल नहीं होना चाहता था।
हनीन को लगा saadi की आंखों में आंसू हैं, जो शायद उसकी अपनी आंखें नम थीं। वो दिल गिरफ्ता से पीछे होकर बैठ गई।
इट्स ओके, मुझे कोई शिकायत नहीं है।
ज़ुमर ने बेतासुर लहजे में कहा। घर आया तो वो खामोशी से गाड़ी से उतर गई और अम्मी अलबत्ता उतनी खामोशी से आकर नहीं बैठी थी। उनके पास सवाल थे, क्या रहा, कौन कौन मिला, खाने में क्या था, मगर हनीन और saadi के पास उनके जवाब ना थे। saadi ने हनीन को पहले ही कुछ बताने से मना कर दिया था कि अम्मी दिल की मरीज़ थी। सहम दुनिया और माफिया से बेखबर नीम दराज सो रहा था। उनके जलवों को ज़िंदगी कहकर अपनी नज़र का वकार खो बैठे। कंट्रोल रूम में अंधेरा था, सिर्फ बड़ी स्क्रीन की रोशनियाँ उनके चेहरों को चमका रही थीं। hashim टांग पे टांग जमाए मुट्ठी लबों पे रखे पार्टी की फुटेज देख रहा था। नौशीरवान जेबों में हाथ डाले दीवार के साथ खड़ा था और जवाहरात बेचैनी से इधर उधर टहल रही थी। आवर कंट्रोल पे बटन दबाता वीडियोस आगे पीछे कर रहा था।
सारा घर डीपक करवा लिया है, उसने कुछ नहीं रखा। मैं तो ये समझने से कासिर हूँ कि तुम्हारी पूरी फौज की मौजूदगी में वो hashim के कमरे में दाखिल कैसे हुआ।
वो ज़ब्त होकर हावर पे बरस पड़ी।
उसने कुछ नहीं रखा, वो कुछ लेकर गया है।
hashim गौर से स्क्रीन को देखते हुए बोला।
और डीए उसके साथ मिली हुई थी।
नौशीरवान को अपने अलावा हर एक पे शक था।
नामुमकिन।
फिर एकदम hashim सीधा हुआ।
इसे इसे पीछे करो।
हावर ने रिवाइंड किया कि एक टेबल पे शेरीन केक काट रही थी। फिर उसे सोने की प्लेट से दिल निकाल कर एक डिश पे रखा और वो फियोना से कुछ कह रही थी। फिर फियोना डिश उठाए saadi की टेबल तक गई। नजरों के तबादले hashim के लब भींच गए।
ये एक दूसरे को जानते हैं?
जवाहरात को हैरत हुई, हालांकि वो उसके सामने कई दफ़ा मिले थे।
वो इतने साल मेरी बीवी रही है और saadi Faris का भांजा, वो यकीनन एक दूसरे को जानते हैं।
hashim उकता कर बोला, निगाहें अभी तक उन पे थी।
इस दिल पे सोने लिखा हुआ था ना, उसने ये saadi को क्यों भिजवाया? यूं ही मेहमान नवाजी कर रही होगी।
नौशीरवान ने हिमायत करने की सही की। जवाहरात ने खामोशी से उसे घूरा, वो चुप हो गया। hashim एकदम उठा और तेज़ी से बाहर निकला। बामुश्किल एक मिनट बाद वो उसी तरह वापस आया। तहक्कुम से कहा तो हावर फ़ौरन बाहर निकल गया।
मेरा लैपटॉप बाहर क्यों निकला पड़ा है? किसने निकाला था?
फिर उससे चौंक कर नौशीरवान को देखा।
तुम्हें मेरा पासवर्ड क्यों चाहिए था? वो शेरी को आपके हनीमून की पिक्चर्स, तुमने उसके सामने मेरा पासवर्ड डाला।
वो गैस व ग़ज़ब से गुर्राता हुआ उसके सर पे पहुंचा। नौशीरवान ने ना समझी से उसे देखा।
जी मगर उस मतलब परस्त औरत के पास सब तस्वीर हैं। उसने तुम्हें इस्तेमाल किया मेरा पासवर्ड लेने के लिए, और ये ये तुम्हारी शेरी ने उस घटिया आदमी को मेरा पासवर्ड दे दिया है। ये
वो हज़ियानी अंदाज में चिल्लाता स्क्रीन की तरफ इशारा कर रहा था।
नहीं, शेरी ऐसा नहीं कर सकती।
नौशीरवान शौक था।
तुम्हें क्या लगता है क्यों छोड़ा था मैंने उसे? वो एक मतलब परस्त औरत है, मक्कार और खुदगर्ज। उससे saadi के लिए तुम्हें इस्तेमाल किया और उसे पता नहीं मेरा कंप्यूटर खोलकर क्या क्या देखा होगा।
hashim का सर चकरा कर रह गया।
शेरी ऐसा नहीं कर सकती भाई, आपको बकवास बंद करो।
hashim ने अपनी गिरबान से पकड़कर दीवार से लगाया और सुर्ख पड़ती आंखें उसकी शशर आंखों में गोया काट कर बोला,
मैंने अगर किसी चीज़ को इग्नोर किया है तो इसलिए कि शायद तुम्हें खुद ही अकल आ जाए। वो तुमसे शादी करे या किसी से भी, मुझे उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। लेकिन अच्छा होगा अगर तुम खुद उस बेवकूफ़ियों की जन्नत से निकल आओ।
झटके से उससे दम बखुद खड़े नौशीरवान का गिरबान छोड़ो, फिर बालों में हाथ फेरता चलता हुआ खुद को पुरसुकून करने लगा। जवाहरात अपनी जगह साकित खड़ी थी।
वो जानती है तुम उसे पसंद करते हो।
अब कि वो बोला तो लहजा निस्बतन नरम था।
और वो इतनी खुदगर्ज है कि तुम्हें धोखा देने में उससे एक लम्हा नहीं लगाया, और वो भी उस saadi के लिए। पता नहीं उसे तेरह चौदह मिनट में क्या क्या देखा होगा।
वो थक हार कर कुर्सी पर बैठ गया। तुमने इतने अहम डॉक्यूमेंट्स लैपटॉप में क्यों रखे थे?
अच्छा, अब मैं अपनी रगों से खून भी निकाल लूँ, इस डर से कोई खंजर ना घोंप दे। और बहुत कम डॉक्यूमेंट्स हैं लैपटॉप में, और वो भी सिक्योरिटी की तहों में।
नौशीरवान नजरें झुकाए खड़ा था। उसे यकीन आ गया था और इसीलिए उसे यकीन नहीं आ रहा था। जवाहरात ने उसी कोने को नरमी से छुआ। इस सब में तुम्हारा कसूर नहीं है, दस पंद्रह मिनट में कुछ भी नहीं पड़ सकता। hashim ने सर उठाकर उसे देखा।
ये तुम्हारी गलती नहीं है शेरू, जाओ जाकर सो जाओ। और रही शहरीन, तो तुम मुझसे कोई भी रिश्ता जोड़ना चाहते हो तो जोड़ लो, मुझे कोई एतराज़ नहीं। बस सोच समझ कर करना जो भी करना। जाओ शाबाश, आराम करो।
वो बड़े भाई से बाप बनने में देर नहीं लगाता था।
सॉरी भाई।
उससे निगाह मिलाए बगैर शेरू ने बहुत सी बातों की माजरत एक साथ की और कमरे से निकल गया। जवाहरात हैरान नज़रों से hashim को देख रही थी।
आपको क्या लगा था मैं नहीं जानता?
मुझे ये लग रहा है कि शायद मैं ही तुम्हें नहीं जानती। वो सुते हुए चेहरे के साथ मुस्कुराई, फिर उसके कंधे पे हाथ रख कर दबाया। वो कल का बच्चा, वो कुछ नहीं कर सकता, अगर कुछ किया भी तो मेरे पास उसका हल है। जाओ चेंज करो और सो जाओ। hashim ने आहिस्ता से इस बात में सर हिला दिया। उसका सर दर्द से फटा जा रहा था। तुम हिसाब दोगे saadi. सबने मिलाए हाथ तेरी तीरगी के साथ, कितना बुरा मजाक हुआ रोशनी के साथ। इतवार को सवाए सूरज के सब कुछ ही सुस्ती से तुलू हुआ था। ज़ुमर फजर के बाद सोई तो फिर देर से उठी और उसकी आंखें अभी तक सुर्ख थीं। घुंघराले बाल हाथों से समेटे वो सरहाने पड़े फ़ोन की तरफ मुतवज्जा हुई जो बजे जा रहा था। गहरी सांस लेकर उससे कॉल ले ली। कहिए hashim. वो जो अपने घर की अंदरूनी जिम में ट्रेडमिल पे भाग रहा था बेख्तियार रुका। हैंड फ्री कान में पक्का किया और तौलिए से चेहरा खुश्क करते हुए बोला,
मैं अपने मुलाजिम की बेवकूफ़ी पर माजरत करना चाहता हूँ। जो हुआ उसमें मेरा कसूर नहीं था।
ज़ुमर की आंखें फिर से चलने लगीं। saadi का आखिरी चेहरा याद आया। उसकी आंखों में आंसू थे। उसको पाला था, बड़ा किया था। उसको दुख में देखकर दुख बढ़ जाता था। एक गलती भी इतना तो ना सुनाती। वो खामोश रही। hashim ने तौलिए से अपनी गर्दन की पुश्त रगड़ते हुए दोबारा कहा,
और मैं किसी भी ऐसे वाक़ये की वजह से अपने और आपके वर्किंग रिलेशनशिप को ख़राब नहीं करना चाहता।
फिर जूस की बोतल उठाई और मुंह से लगाई। दमदमाते चेहरे पे तनाव था, एहतियात थी। ज़ुमर ने पैर बेड से उतारे, फ़ोन कंधे और कान के दरमियान रखा, कोने में बाल जकड़े। मेरा और आपका वर्किंग रिलेशनशिप वन टू थ्री पे मबनी है hashim. वन, हम एक दूसरे को अच्छे से जानते हैं। टू, हम एक दूसरे को बिल्कुल पसंद नहीं करते। और थ्री, और इस सब के बावजूद हम बहुत इज्जत से एक दूसरे के काम आते रहते हैं। सो इस ताल्लुक को कायम रखने के लिए बेहतर है कि हम जाहिर करें कल कुछ भी हुआ नहीं। चप्पल पहनकर वो खड़ी हो गई।
दुरुस्त।
वो ज़रा सा मुस्कुराया। मिसेस जवाहरात का नेकलेस मिल गया? उसे ज़रा ठहर कर पूछा और hashim की आंखों में बहुत कुछ समझती हुई मुस्कुराहट उतरी।
मेरी तरफ से वो नेकलेस जहन्नुम में चला जाए।
गुड। ज़ुमर ने फ़ोन बंद किया तो वो मुस्कुराते हुए मुड़ा। नौशीरवान जिम में दाखिल हो रहा था। वो रात वाले लिबास में था, बिखरा मुसमिल, जबकि टी शर्ट और ट्राउज़र में मलबूस hashim को देखकर लगता था वो एक पुरसुकून नींद लेकर जागा था।
भाई मुझे माफ़ कर दे, ये सब मेरी वजह से हुआ।
वो करीब आया तो उसका सर झुका हुआ था। hashim ने हैंड फ्री कान से निकालते हुए नरमी से उसे देखा।
इसमें तुम्हारा कोई कसूर नहीं, शहरी ने तुम्हें इस्तेमाल किया है।
ये नाम सुनकर नौशीरवान की आंखों में मलाल उभरा। उसकी चोट सदमे से गम के मरहले में दाखिल हो चुकी थी। उसे अगला मरहला गुस्सा और फिर इंतकाम था।
वो मुझे यूं एक्सप्लॉइट करेगी मैंने कभी नहीं सोचा था।
वो एक दिन में जमा तहज़ीब के सहीगे से वाहिद गैर तहज़ीब पे गिरा दी गई थी।
ये बात तुम्हें मुझसे नहीं उससे कहनी चाहिए। मैं सोनिया को ड्रॉप करने उधर जा रहा हूँ, चेंज करो और मेरे साथ आओ।
hashim ने उसका कंधा थपका, उससे चेहरा उठाकर बड़े भाई को शिकवा करना नजरों से देखा।
और वो saadi, उसकी क्या सज़ा होगी? उसकी सज़ा शुरू हो चुकी है, वो पकड़ा गया है। ज़ुमर ने नेकलेस उसकी जेब से बरामद कर लिया है। अभी कॉल की थी उसको। डीए ने खुद बताया?
वो हैरान हुआ।
उसके लहजे ने बताया। उससे खुद नेकलेस का पूछा। उसकी आवाज़ से पता चल रहा था कि saadi अपना एतमाद खो चुका है। तैयार हो जाओ।
नौशीरवान की शाने को थपथपा कर वो आगे बढ़ गया। उधर ज़ुमर के घर में सदाकत बड़े अब्बा की चाय लिए उनके कमरे तक आया तो देखा वो फ़ोन पे बात कर रहे थे। चेहरा झुका था और आवाज़ थकी थकी सी लगती थी। सदाकत चाय रखकर खामोशी से चला गया। उधर वो फ़ोन पे कह रहे थे,
क्या वाकई ऐसा हुआ?
तुम लम्हे भर के लिए यहाँ से दूर वाक़ छोटे बागीचे वाले घर में आओ। तो लॉन्च में हनीफ सोफे पे बैठी फ़ोन कान से लगाए भरमी से कह रही थी, अब्बा ज़ुमर पुप्पो ने भाई की बहुत इंसल्ट की, उनको इसका हक नहीं था।
वो नेकलेस आया कहाँ से?
किसी ने डाल दिया होगा भाई की जेब में। मेरा भाई कोई चोर थोड़ी है।
hashim.
अब्बा ने सर झटका।
मुझे तो वो हमेशा से नापसंद रहा है, मगर मैं सोच भी नहीं सकता था कि वो घर आए मेहमानों के साथ ये करेगा।
hashim भाई का इसमें कोई कसूर नहीं है, वो तुरंत बोली थी। जुमर फूफू का कसूर है, वो फारिस मामू की रिहाई का बदला भाई से ले रही हैं। उनको मामू से बहुत बहुत दूर अंदर हनीन के अंदर कुछ डूब कर उभरा। समझ नहीं आया कौन सा लफ्ज़ इस्तेमाल करे और उससे क्या तदबीर दे। फिर दिल को सख्त करके बोली, उनको मामू से बहुत नफरत है, इसलिए वो ऐसा करती हैं।
उसने फारिस के खिलाफ गवाही तक वापस ले ली थी हनीन, और वो क्या करे?
मगर क्या ऐसे मामू की ज़िंदगी के चार साल वापस आ जाएंगे? आप मिले उनसे? नहीं ना? देखा है कैसे उखड़े उखड़े ज़िंदगी से बेजार लगते हैं। पहले तो जोक्स भी करते थे, मज़े की बातें करते थे, कमगो थे, मगर जब भी बोलते मज़ा आता था। अब सिर्फ दिल दुखता है, वो आसुर्दगी से कह रही थी।
जुमर की जगह खुद को रख कर देखो तो वो हक बाजानिब है। उसको जो जिस तरह दिखाया गया वो कैसे यकीन न करती।
बात यह है बड़े अब्बा कि मामू उनसे ज़्यादा हक बाजानिब है। ये वो आखिरी बात थी जो हनीन ने कही थी। और आप कब तक पप्पू के पिघलने का इंतज़ार करेंगे? मेरा भाई कहता है कि हाथ पे हाथ धर के बैठना तो अक्ल नहीं सुस्ती होता है, कुछ तो करना पड़ता है। अब्बा भाई की आंखों में आंसू देखे मैंने कल रात। क्या वो अब भी कभी भाई से अच्छे से बात नहीं करेंगी? बहुत मोहब्बत करता है भाई उनसे, सिर्फ भाई। आखिरी अल्फाज कहते हुए उससे गुस्से भी नसें चुराई थी। अब्बा ने खामोशी से फ़ोन रख दिया था। अब उनको कुछ करना था। खुशी की बात नहीं है कोई फसाने में, वगरना उज़र ना था आपको सुनाने में। जुमर कॉल ख़त्म करके बाहर आई तो बड़े अब्बा लाउंज में अखबार पढ़ रहे थे। वो खामोशी से सामने वाले सोफे पे आ बैठी। बड़े अब्बा ने ऐनक के ऊपर से उसे देखा। उसकी आंखें और नाक गुलाबी पड़ रही थी। सदाकत ने चाय लाकर रखी तो वो सर झुकाए चीनी मिलाने लगी।
पार्टी कैसी रही? तुम रात बिना बात किए अंदर चली गई थी।
क्या मैं ये समझूं कि आपके पोते या पोती ने सवेरे ही फ़ोन करके सारी बात नहीं बताई? उसकी आवाज़ भारी थी, शायद वो रात को रोई थी। वो किसी के सामने नहीं रोती थी, वो मजबूत थी। बड़े अब्बा को हर मजबूत इंसान पे अब तरस आता था।
हनीन ने बताया है सब, मगर मैं तुम्हारे मुंह से सुनना चाहता हूँ।
जुमर कप लबों से लगाकर टीवी की समेत देखने लगी। उसका रंगीन शोर जारी था। लाउंज में फिर भी खामोशी महसूस होती थी। दोनों मुंतज़िर थे। फिर वही बोल उठी, उसको पैसे चाहिए थे तो मुझसे मांगता, कोई मसला था तो मुझे बताता, मगर शिद्दत ज़ब्त से आंखों में सुर्ख गुलाबी लकीरें उभरने लगी।
तुम्हें लगता है उससे चोरी की है?
वो नेकलेस उसके पास से मिला है। वो अंदर कमरों में भी गया था। वो इसीलिए आने पे राज़ी हुआ था कि पार्टी घर पे है, वरना पहले साफ इनकार कर दिया था। मुझे उसके बाद क्या लगना चाहिए सवाए इसके कि उससे मुझे धोखा दिया। बड़े अब्बा थक कर असवात में सर हिलाने लगे।
हाँ, वो बड़ा हो गया है।
धोखे देने लग गया है, फरेबकार बन गया है, ऐसा ही है बिल्कुल।
ज़ुमर के दिल पे किसी ने पैर रख दिया।
फरेबी और saadi?
कुछ अंदर तड़पा था। ऐसे मत कहें, तंज में भी नहीं।
नहीं, तंज नहीं, सच है ये। वो कितने आराम से सबको धोखा दे देता है ना, और तुम्हें तो पहली दफ़ा धोखा नहीं दिया उसने।
वो जो दो उंगलियों से कनपटी मसल रही थी, चौंक कर उनको देखने लगी। क्या कहना चाह रहे हैं आप?
वो धोखेबाज है, उससे फरेब की ही तवक्का करो ज़ुमर।
उनकी आवाज़ बुलंद होने लगी। अल्फाज की निस्बत लहजा मुख्तलिफ था, अजीब था, चौंका देने वाला था।
मत कहे, कुछ मत कहे।
और वो मदहोश होकर उनको रोकना चाहती थी, वो कुछ नहीं सुनना चाहती थी।
तुमने उससे कहा वो तुम्हारी तकलीफ़ नहीं समझ सकता। जाहिर है वो कैसे समझ सकता है, उसने तो तब भी तुम्हें धोखा ही दिया था।
ज़ुमर के लब अध खुले रह गए। टूटे कांच से उसका दिल ज़ख्मी किया जा रहा था। बड़े अब्बा अपनी जगह से आगे हुए, ज़रा झुके, ज़ुमर की आंखों में झांक कर कहने लगे,
याद है वो यूरोपियन औरत जिसे तुम्हें गुर्दा दिया था?
ज़ुमर ने सर भी अस्वाद में ना हिलाया, वो बस उनको देख रही थी।
ज़ुमर, उस औरत ने गुर्दा नहीं दिया था तुम्हें, तुम्हें वो गुर्दा saadi ने दिया था।
वो एकदम खड़ी हुई, फिर मुड़ी, खिड़की के पर जोर से धकेले, ताज़ा हवा में दमे की मरीज़ की तरह मुंह खोलकर आंखें बंद करके सांस लेने की कोशिश की।
वो लड़का कितना झूठा है ना, उससे तुमसे झूठ बोला, धोखा दिया, सब उसने प्लान किया था। उसका खून गुर्दा सब तुम्हारे जैसा था, मगर दिल तुमसे बड़ा था। वो कहता था ये मेरा टेस्ट है, मैं तीमारदारी करके नंबर बना लूँ, ये पढ़ाई के बहाने नज़रों से गायब होकर अपना फ़र्ज़ अदा करूँ, और अगर बुरा बनता हूँ तो बन जाऊँ, मगर उस टेस्ट में फ़ेल नहीं होना चाहिए मुझे। कमर को काट कर गुर्दा निकालने की तकलीफ़ क्या होती है ज़ुमर, उसको पता है। वो लड़का आज एक गुर्दे पे है। जब तुम अस्पताल में थी तो भी करीबी कमरे में एडमिट था, मगर उसे तो हमदर्दी भी नहीं मिली। वो चार साल से खामोशी से तुम्हारी सर्दमेहरी बर्दाश्त करता आ रहा है, और तुम कहती हो वो तुम्हारी तकलीफ़ नहीं समझता। बहुत खुददार है मेरा बेटा ज़ुमर। मैंने कितनी मिन्नत की थी उसकी, मगर वो कहता था अगर फुप्पो को पता चला कि ये मेरा गुर्दा है तो वो कभी नहीं लेंगी। फुप्पो मुझसे बहुत मोहब्बत करती हैं, मैं उनका भाई भी हूँ, दोस्त भी, बेटा भी। वो मुझे तकलीफ़ से नहीं गुजार सकती। ऐसे वो कभी ठीक नहीं होंगी। मैं आज भी ना बताता अगर तुम रात उसको ये ना जताती।
उससे गर्व से आंखें बंद कर ली। गुर्दा कटने की तकलीफ़ ज़्यादा पड़ी थी या दिल कटने की? इस सवाल को तो जवाब की ज़रूरत ही ना थी। वो बस मुर्दा नहीफ चेहरे के साथ उसकी पुश्त देख रहे थे।
अगर आज तुम्हारे पास एक गुर्दा है तो उसकी वजह saadi है।
वो धीरे से पलटी। उसकी आंखों की गुलाबी लकीरें सुर्ख पड़ चुकी थीं। शायद उनमें नमी भी थी, भले वो उन्हें ना गिरने दे, मगर वो बहरहाल आंसू थे।
आप ये कह रहे हैं कि आज उसके पास एक गुर्दा है तो उसकी वजह मैं हूँ?
और ये सवाल नहीं था, सो उसका कोई जवाब भी ना था। वो नम आंखों से उसको देखते रहे। जवाब का इंतज़ार उसे भी ना था। वो तेज़ी से अपने कमरे की तरफ चली गई। खिड़की अब पूरी खुल चुकी थी। ताज़ा हवा बहुत उम्मीद अफज़ा थी।